हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने चैनल stand BPSC में। इसके पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने प्राचीन भारतीय इतिहास कंप्लीट कर लिया है। फैक्ट एमसीक्यू जितने भी क्वेश्चन थे सिविल सर्विसेज के वो सब हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। लगभग 500 क्वेश्चन उसमें हुए हैं। ओके दोस्तों, तो वो वीडियो आप ज़रूर देखें। डिस्क्रिप्शन में हम लिंक दे देंगे, टेलीग्राम का भी लिंक दे देंगे, आप टेलीग्राम पर भी आसानी से इसका पीडीएफ भी ले सकते हैं। दोस्तों चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, ताकि जितने भी DAROGA और पीसीएस का क्वेश्चन होंगे वो सब मैं कंप्लीट करवा दूंगा। ओके दोस्तों, चलिए पहला क्वेश्चन है, गुलाम वंश का प्रथम शासक कौन था? गुलाम वंश का प्रथम शासक कौन था? तो आपको भी पता है गुलाम वंश के प्रथम शासक कौन थे दोस्तों। इसका राइट आंसर हो जाएगा Qutubuddin Aibak. Okay, B right answer हो जाएगा। ओके, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है आपका कि कुतुबुद्दीन ऐबक की राजधानी कहाँ थी? तो ये लाहौर थी दोस्तों, ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला है ढाई दिन का झोपड़ा क्या था? क्या था? तो यह मस्जिद था। ओके दोस्तों, मस्जिद था। ये पहले स्कूल था, इसका एक कहानी है। भारत में मोहम्मद मोहम्मद गोरी ने किसको प्रथम अक्ता प्रदान किया था? किसको किया था? तो ये कुतुबुद्दीन ऐबक को किया था। देखिए इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने इसको, इसका फैक्ट यहाँ पर है, इसे पढ़ लेते हैं। गोरी गोरी की विजयों के बाद शीघ्र ही उत्तर भारत में अक्ता प्रथा स्थापित हो गई। गोर के मोहम्मद मोहम्मद शाम यानी मोहम्मद गोरी ने कुतुबुद्दीन ऐबक को ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में हांसी अक्ता या इक्ता जिसे बोलते हैं प्रदान किया। ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में तराइन के द्वितीय युद्ध में उसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उसके कार्यों से प्रसन्न होकर गोरी ने उसे क्रमशः कुहराम और समान प्रशासक नियुक्त किया। वस्तुतः ग्यारह सौ बानवे से बारह सौ छः ईस्वी तक उसने गोरी के प्रतिनिधित्व के रूप में उत्तर भारत के विजित भागों का प्रशासन संभाला। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है कि बिहार का प्रथम मुस्लिम विजेता कौन था? बिहार का प्रथम मुस्लिम विजेता कौन था दोस्तों? तो ये राइट आंसर हो जाएगा आपका, ये इसमें से कोई नहीं होगा। ओके दोस्तों, देखिए क्यों नहीं होगा, चूँकि सॉरी नहीं नहीं इसमें बख्तियार खिलजी होगा, इसी ने नालंदा विश्वविद्यालय को विध्वंस किया था, याद रखिएगा। सॉरी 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 देखिए बिहार का प्रथम मुस्लिम विजेता जाहिर सी बात है मोहम्मद गोरी के एक साधारण दास, जिसका इख्तियारुद्दीन मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी के नाम से भी जानते हैं, उसने क्या किया, ग्यारह सौ तिरानवे ईस्वी से बारह सौ दो ईस्वी के मध्य बिहार की विजय की और क्या किया, नालंदा एवं विक्रमशिला विश्वविद्यालय था इसको नह तहस नहस कर दिया और इसमें आग लगा दिया। इसी के बदौलत नाश हो गया और लगभग छः महीनों तक इतने किताबें थी इसमें कि इसे जलने में छः महीने लग गए दोस्त। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
अगला प्रश्न है कि बिहार पर बख्तियार खिलजी के हमले का पहला विवरण प्राप्त हुआ, कहाँ प्राप्त हुआ? तो ये हो जाएगा आपका तबा तब तबकाते नासरी से। ओके, तबकाते नासरी से। अगला प्रश्न देखिए, अगला है दोस्तों कि नालंदा बिहार का विध्वंस किया था, तो अभी मैंने बताया बख्तियार खिलजी ने किया था। अगला प्रश्न देखिए, अगला है कि इल्तुतमिश ने बिहार में अपना प्रथम सूबेदार नियुक्त किया, किसको नियुक्त किया था? तो यह मलिक जानी को किया था। ओके दोस्तों, ये प्रीवियस ईयर का प्रश्न है। ओके, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न, वह प्रथम मुस्लिम शासक कौन था जिसने शासन के सिद्धांत थ्योरी ऑफ किंगशिप को किंग क्या लिखा है, किंगशिप को यानी राजत्व, राजाओं के ईश्वरीय अधिकार सिद्धांत यानी थ्योरी ऑफ डिवाइन राइट के समान प्रतिपादित किया। तो ये कौन था दोस्तों? ये बलबन था। ओके, बलबन का राजत्व सिद्धांत BPSC मेंस में आता है प्रश्न। ओके, इंपॉर्टेंट है, यहाँ से दो कंप्लीट हो जाएंगे। देखिए, बलबन प्रथम मुस्लिम शासक था जिसने शासन के सिद्धांत के राजाओं को ईश्वरीय अधिकार सिद्धांत के समान प्रतिपादित किया था। इसके अनुसार सुल्तान पृथ्वी पर ईश्वर का प्रतिनिधित्व होता है और उसका स्थान पैगंबर के बाद है। ओके, राजा जिसे अल्लाह या जिले इलाही कहते हैं, ईश्वर का वो प्रतिनिधित्व है। ओके, ईश्वर का प्रतिनिधि करता है। उसने पुत्र बुगरा खां से कहा था कि सुल्तान का पद निरंकुशता का सजीव प्रतीक है। इसने तलवार के दम पर भी शासन किया। दोस्तों प्रश्न पूछता है। ओके, अगला प्रश्न है किस दिल्ली सुल्तान ने रक्त एवं लौह की नीति अपनाई? तो ये आपको भी पता है Balban. Okay, B right answer हो जाएगा। देखिए इंपॉर्टेंट है इसलिए इसका फैक्ट देख लेते हैं। बलबन के विषय में कहा गया है कि उसने रक्त एवं लौह की नीति अपनाई थी। बलबन के राजत्व सिद्धांत की दो मुख्य विशेषता थी। प्रथम, सुल्तान का पद ईश्वर के द्वारा चलता है और द्वितीय, सुल्तान का निरंकुश होना आवश्यक है। उसके अनुसार बात करें तो सुल्तान पृथ्वी पर ईश्वर का प्रतिनिधि करता है जिसे नियामत खुदाई कहते हैं और उसका स्थान पैगंबर के बाद है। सुल्तान को कार्य करने की प्रेरणा और शक्ति ईश्वर से प्राप्त होती है। बलबन अपने आप को दर्शाता था कि वो ऊंच कुल घराने का है। ओके, जब उसने राजत्व प्राप्त किया तो वह शरीयत के नियमों और आदेशों से पूर्णतः स्वतंत्र था। बर्नी ने यह कथन किस सुल्तान के लिए कहा था? किस सुल्तान के लिए कहा था? चलिए बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका, जब देखेंगे चूंकि बर्नी की बात कर रहा है तो जाहिर सी बात है अलाउद्दीन खिलजी होगा, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा दोस्तों। अलाउद्दीन खिलजी क्यों होगा? जियाउद्दीन बर्नी ने उक्त कथन अलाउद्दीन खिलजी के लिए कहा था। अलाउद्दीन दिल्ली का वो पहला सुल्तान था जिसने धर्म पर राज का नियंत्रण स्थापित किया, आपको भी पता है। और इस संदर्भ में अपनी नीति की व्याख्या करते हुए उसने कहा, स्वयं से कहता है कि मैं नहीं जानता कि कानून की दृष्टि से क्या उचित है और क्या अनुचित है। मैं राज्य की भलाई अथवा अवसर विशेष के लिए जो उपयुक्त समझता हूँ उसी को करने की आज्ञा देता हूँ। अंतिम न्याय के दिन मेरा क्या होगा मैं नहीं जानता। अलाउद्दीन ने राजपद के विषय में बलबन के विचारों को पुनः जीवित किया। याद रखेंगे ये सब। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
अगला है कि क्या है दोस्तों, थोड़ा छोटा कर लेते हैं। देखिए, अलाउद्दीन खिलजी के प्रसिद्ध सेनापतियों में से किसकी मंगोलों के विरुद्ध लड़ते हुए मृत्यु हुई? तो ये जफर खां। ओके, ये राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला है कि रानी पद्मिनी का नाम अलाउद्दीन की चित्तौड़ विजय से जोड़ा जाता है, उनके पति का क्या नाम है? तो राणा रतन सिंह। ओके, इंपॉर्टेंट है, यहाँ से प्रश्न बनते हैं, इसे नोट कर लिया है। देखिए पद्मिनी की कहानी का, देखिए दोस्तों सिविल सर्विसेज में सबसे ज़रूरी होता है कि आपको क्या पढ़ना है, उससे ज़्यादा क्या ज़रूरी है क्या छोड़ना है। देखिए कोई भी सिविल सर्विसेज होती है भारत की, चाहे बिहार की हो, चाहे यूपी की हो, चाहे छत्तीसगढ़ की हो, चाहे दिल्ली की हो, सब में सिलेक्टेड पढ़ना होता है टू द पॉइंट. आप कोई भी पीसीएस को देखेंगे, चाहे कोई भी सिविल सर्विसेज के टॉपर होंगे, उनका मार्क्स कितना आता है, 51, 52, 56, क्योंकि वो लोग 50% सिलेबस को ही कवर करते हैं और इम्पोर्टेंट और जो लगता है टू द पॉइंट है वही। तो वैसे ही मैं वो लगता है सिलेक्टेड जो प्रीवियस ईयर में सिलेक्टेड है वही क्वेश्चन है आपके सामने। पद्मिनी की कहानी का आधार 1540 ईस्वी में मलिक मोहम्मद जायसी द्वारा लिखित काव्य पुस्तक पद्मावत है। इसके अनुसार पद्मिनी चित्तौड़ राणा रतन सिंह की अत्यंत सुंदर और विदुषी पत्नी है। अमीर खुसरो ने सुलेमान और रानी सैबा के प्रेम प्रसंग का उल्लेख अपने ग्रंथ में किया था और उसने अपने संकेतों में अलाउद्दीन की समता सुलेमान से तथा पद्मिनी की तुलना सैबो से की थी। ओके दोस्तों, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है किस सुल्तान के काल में खालिसा भूमि अधिक पैमाने पर विकसित हुई? तो ये अलाउद्दीन खिलजी के समय। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, बहुत बार आता है, DAROGA में भी बहुत बार आया है। अलाउद्दीन की राजस्व और लगान व्यवस्था का मुख्य उद्देश्य क्या एक शक्तिशाली और निरंकुश राज्य की स्थापना करना था? बिल्कुल। उसने उन सभी व्यक्तियों से भूमि छीन ली जिन्हें वह मिल्क यानी राज द्वारा प्रदत्त संपत्ति, इनाम, मतलब जो मिला था ना उसको सबको ले लिया, सिंपल भाषा में। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अलाई दरवाजा का निर्माण किस सुल्तान ने करवाया? अलाई दरवाजा का निर्माण किस सुल्तान ने करवाया? तो ये अलाउद्दीन खिलजी ने कराया। सी राइट आंसर। ओके दोस्तों, चलिए अगला इसमें देख लेते हैं। अलाई दरवाजा का निर्माण सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी ने कुतुब मीनार के निकट करवाया। इसका निर्माण आप जाएंगे दिल्ली में तो देखिएगा कुतुब मीनार के बगल में है। इसका निर्माण लाल पत्थरों तथा संगमरमर के द्वारा हुआ है। यह 1311 ईस्वी में बनकर तैयार हुआ। इल्तुतमिश के मकबरे की तरह इसमें एक चौकोर बड़ा कमरा है जिसकी छत पर एक गुंबद है और इसकी चारों दीवारों में एक मेहराबदार पर। देखिए अगला प्रश्न है, दिल्ली के किस सुल्तान ने सबसे ज़्यादा नहरों का निर्माण किया? तो ये फिरोज शाह तुगलक ने किया था। ए राइट आंसर हो जाएगा। ओके दोस्तों, अगला प्रश्न है, दिल्ली के किस सुल्तान ने सबसे ज़्यादा नहरों का निर्माण किया? दिल्ली के किस सुल्तान ने सबसे ज़्यादा नहरों का निर्माण किया? तो ये फिरोज शाह तुगलक ने कराया था। ओके, ये राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि फिरोज तुगलक द्वारा स्थापित दार उल सफा क्या था? दार उल सफा क्या था फिरोज शाह तुगलक द्वारा जो स्थापित किया गया था? तो ये खैराती अस्पताल था। ओके, खैराती अस्पताल। अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने बेरोजगारों को रोजगार दिलवाया? तो फिरोज शाह तुगलक ने। ओके, सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि निम्नलिखित में से किस सुल्तान के दरबार में सबसे अधिक गुलाम थे? तो ये फिरोज शाह तुगलक के थे। ओके, ये गुलामों का बहुत शौकीन था। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने फलों की गुणवत्ता सुधारने के लिए उपाय उपाय किए? तो ये फिरोज शाह तुगलक ने किया। ओके, बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है दोस्तों कि फारसी यात्री अब्दुल रजाक भारत में किस राजा के शासनकाल में आया था? तो यह आया था देवराय द्वितीय के शासनकाल में। ओके दोस्तों, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, तैमूर के आक्रमण के बाद भारत में किस वंश का राज स्थापित हुआ? किस किस वंश का राज स्थापित हुआ? तो ये सैयद वंश का। ओके, बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस सुल्तानों ने एक नगर बसाया जहां अब आगरा है? तो ये सिकंदर लोदी ने बनाया था। ओके, स्थापित किया था। अगला प्रश्न देखिए, देख लीजिए, यहाँ से प्रश्न बनेंगे। सत्रह जुलाई चौदह सौ नवासी ईस्वी को निजाम खां सुल्तान सिकंदर शाह के नाम से सिंहासन पर बैठा। सिकंदर शाह का नाम से बैठा निजाम का। ओके, वह लोदी वंश का महानतम शासक था। पंद्रह सौ चार में सिकंदर लोदी ने राजस्थान के शासकों पर क्या किया? आक्रमण किया। अगला प्रश्न देखिए। अगला है, विजयनगर के उस पहले शासक की पहचान करें जिसने बहमनियों से गोवा छीन लिया। तो यह हरिहर द्वितीय ने छीना था। ओके दोस्तों, अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए इसका एनालिसिस करते हैं। तेरह सौ सत्रह ईस्वी में बुका की मृत्यु के बाद उसका पुत्र हरिहर द्वितीय तेरह सौ सतहत्तर से चौदह सौ सात ईस्वी में सिंहासन पर बैठा। उसने महाराजा धीराज की उपाधि ग्रहण की। उसने कनारा, मैसूर, त्रिचनापल्ली, कांची आदि प्रदेशों को जीता। कौन कौन सा जीता? कनारा, मैसूर, त्रिचनापल्ली, कांची प्रदेशों को जीता। श्रीलंका के राजा से राजस्व वसूल किया। बहमनी राज से भी उसका संघर्ष हुआ। तेरह सौ सतहत्तर ईस्वी में मुल्तान मुजाहिद ने उसके राज पर आक्रमण किया, किंतु सफल नहीं हुआ। हरिहर द्वितीय की सबसे बड़ी सफलता पश्चिम में बहमनी राज्यों से बेलगांव और गोवा छीनना था। ओके दोस्तों, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है कि विजयनगर के राजा कृष्णदेव राय ने गोलकुंडा का युद्ध किस राजा के साथ लड़ा था? तो ये कुली कुतुब शाह के साथ लड़ा था। ओके, देखते हैं इसके बारे में। देखिए, विजयनगर के राजा कृष्णदेव राय ने गोलकुंडा का युद्ध गोलकुंडा के सुल्तान कुली कुतुब साथ के लड़ा। गोलकुंडा में कुतुब शाही वंश को स्थापना कुली कुतुब शाह ने की थी। जब कृष्णदेव राय उड़ीसा के साथ युद्ध में व्यस्त थे तब कुतुब शाह ने विजयनगर की सीमा पर स्थित पांगल और गुंटूर के दुर्ग पर आक्रमण किया तथा वारंगल, कोडीवुद आदि के किले जीत लिए। इसके बाद उसने विजयनगर पर आक्रमण करके करने का प्रयास किया। कृष्णदेव राय और कुतुब शाह के बीच संघर्ष हुआ। ठीक है दोस्तों, और कुतुब शाह सेना क्या हुई, पराजित हो गई। अगला प्रश्न देखते हैं, विजयनगर साम्राज्य के वित्तीय व्यवस्था की मुख्य विशेषता क्या थी? तो ये भू राजस्व प्रणाली का। ओके, देखते हैं इसके बारे में, यहाँ से प्रश्न बनेंगे। विजयनगर राज्य को विभिन्न स्रोतों से आय प्राप्त होती थी, जैसे भू राजस्व, संपत्ति कर, व्यापारिक कर, व्यवसायिक कर, उद्योगों पर लगाए जाने वाला कर, सामाजिक और सामुदायिक कर तथा अपराधों के लिए आरोपित अर्थदंड। भूमि का भली भांति सर्वेक्षण किया जाता था और उपज का एक बटा छः भाग भूमि कर के रूप में वसूल लिया जाता था। शिष्ट उस समय भूमि कर के रूप में लिया जाता था। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। केंद्रीय राजस्व विभाग को अठावने कहा जाता था। ओके, अगला प्रश्न है दोस्तों, विजयनगर साम्राज्य का अवशेष कहाँ मिलता है? तो ये हम्पी में मिलता है, सी राइट आंसर। ओके, अगला प्रश्न देखते हैं, देखिए हम्पी खंड उतना खास नहीं है। चलिए अगला देखते हैं, दीवाने अर्ज विभाग संबंधित है किससे? तो ये रक्षा विभाग से। ये प्रश्न पूछा गया है बहुत बार, DAROGA में भी आया है। ओके, दीवाने अर्ज और आरिजे मुमालिक सल्तनत काल के सैन्य विभाग का प्रमुख अधिकारी होता था। ओके, सैन्य प्रशासनिक विभाग है। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है, शिवाजी की राजधानी कहाँ थी? तो ये रायगढ़ में थी। ओके, ये राइट आंसर। अगला प्रश्न देखिए, अगला है दोस्तों, दीवाने अर्ज विभाग संबंधित है किससे? तो ये रक्षा विभाग से संबंधित है, सी राइट आंसर। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है दोस्तों, सन सनराजमी सरांजमी प्रथा किससे संबंधित है? सरंजामी सरंजामी प्रथा किससे संबंधित है? तो ये हो जाएगा मराठा भू राजस्व प्रथा। ओके, ए राइट आंसर। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए इसमें दिया है मराठा काल में सरंजामी प्रथा भू राजस्व प्रशासन से संबंधित थी। इस काल में मराठा जागीरदारों को सरंजामी भूमि उनके निर्वहन के लिए प्रदान की जाती थी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। बहमनी राज का संस्थापक कौन था? बहमनी राज का संस्थापक अलाउद्दीन हसन था। ओके, क्या बोलेंगे? अलाउद्दीन हसन। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। बहमनी राज का संस्थापक कौन था? तो अलाउद्दीन हसन था। ओके, चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए। अगला है, निम्नलिखित में से कौन भूमि उत्पाद पर लगाए लगने वाले कर को इंगित करता है? कौन इंगित करता है? तो बताइए इसमें से कौन हो जाएगा दोस्तों? तो इसमें से देखिए ऑप्शन नीचे भी दिखा देते हैं।
तो देखिए इसमें कौन कौन हो जाएगा आपका, इसमें हो जाएगा खराज हो जाएगा और उश्र हो जाएगा। ओके, क्या क्या हो जाएगा, खराज, उश्र और हो जाएगा मुक्तई। ओके, तो देखिए डी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है दोस्तों, किस सुल्तान ने जमीन में फसल की नपाई का आधा राजस्व के रूप में दावा किया? किसने किया? तो ये अलाउद्दीन खिलजी ने किया। ओके, सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला है शेख बहाउद्दीन जकरिया किस संप्रदाय के थे? तो ये सुहरवर्दी संप्रदाय के थे। ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला है दोस्तों कि इन शासकों में से किसने अपनी सैन्य टुकड़ियों को 200, 250, 500 इकाइयों में विभाजित किया? ऑप्शन देख लेते हैं, बहलोल लोदी, सिकंदर शाह, और नीचे देखते हैं कौन कौन है। इसके बाद है शेर शाह, इस्लाम शाह। तो देखिए इसमें से कोई नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? तो देखिए यहाँ पर दिया हुआ है, चूंकि इस्लाम शाह शेर शाह का पुत्र था, इस्लाम शाह ने पूरे उत्तर भारत में लगभग आठ वर्षों तक शासन किया और उसकी मृत्यु पंद्रह सौ तिरपन ईस्वी में हुई। इस्लाम शाह ने ही अपनी सैन्य टुकड़ियों को पचास, दो सौ, दो सौ पचास और पाँच सौ की इकाइयों में विभाजित किया, जो कि ऐसा ऑप्शन में नहीं है, इसलिए आयोग ने ये आंसर माना है। अगला है जवाबती का संबंध किससे है? तो ये राज कानून से है। ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला है सल्तनत काल के सिक्के, टंका, ससगानी एवं जीतल किन धातुओं के थे? तो ये थे फ्रेंड आपका चांदी और तांबा का। ओके, चांदी का सिक्के, टंका भी चांदी का और ससगनी जीतल तांबा का था, ससगनी चांदी का था। ओके, अगला प्रश्न देखिए, अगला है दोस्तों, भारत में कागज का प्रयोग कब से प्रारंभ हुआ? तो ये बारहवीं शताब्दी से माना जाता है और सबसे पहले कागज चीन में शुरुआत हुई। ओके, ग्यारह सौ पाँच लगभग माना जाता है। ओके, चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों, तबकात नासरी का लेखक कौन था? तबकात नासरी का लेखक कौन था दोस्तों? तो ये हो जाएगा आपका राइट आंसर, यानी Minhaj us Siraj. Okay, C right answer. अगला प्रश्न देखिए, अगला है दोस्तों कि सभी भक्ति संतों के मध्य एक समान विशेषता थी कि उन्होंने डैश, क्या डैश, यानी अपनी वाणी को उसी भाषा में लिखा जिसे उनके भक्त समझते थे। तो बिल्कुल सही, ए राइट आंसर हो जाएगा। ओके, अगला प्रश्न देखिए, देखिए इंपॉर्टेंट है, इसमें एक प्रश्न बन जाएंगे। भक्ति आंदोलन के संतों का आचार बहुत ऊंचा था, उसमें से बहुतों ने देश का भ्रमण किया और वे कई प्रकार के लोगों से मिले जिनके विचार अलग थे। उन उन संतों ने साधारण लोगों की भाषाओं को समझने का प्रयत्न किया और फिर उसी रूप में उनको परिभाषित किया। अगला प्रश्न देखते हैं कि निम्नलिखित में से किस सुल्तान से निजामुद्दीन औलिया ने भेंट करने से इनकार कर दिया? तो इनकार कर दिया Alauddin Khilji, B right answer. Okay दोस्तों, देखिए क्यों इनकार कर दिया। देखिए शेख निजामुद्दीन औलिया ने सात सुल्तानों का राज देखा जो कि एक के बाद एक सतासीन होते रहे, किंतु कभी भी किसी के दरबार में नहीं गए।
सुल्तान जलालुद्दीन ने शेख से मिलने का बहुत प्रयास किया, यहाँ तक कि उसने शेख के प्रिय शिष्य अमीर खुसरो के माध्यम से भी प्रयत्न किया, किंतु जब शेख को ज्ञात हुआ कि सुल्तान आने वाला है तो वे अयोध्या चले गए। इस प्रकार औलिया न तो सुल्तान से मिले और न ही इनकार किया। दूसरी तरफ जब अलाउद्दीन उनसे मिलने की आज्ञा मांगी तो शेख ने उत्तर दिया कि मेरे मकान में दो दरवाजे हैं, आप पहले दरवाजे से आओगे तो मैं दूसरे से निकल जाऊंगा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। पानीपत के युद्ध में बाबर की जीत का मुख्य कारण क्या था? तो दोस्तों उसकी सैन्य कुशलता। ओके, सैन्य कुशलता देखिए क्या था यहाँ पर है, चूँकि पानीपत की पहली लड़ाई 21 अप्रैल 1526 को हुआ। ओके दोस्तों, और 1556 में दूसरा और 1761 में तीसरा, याद रखिएगा। देखिए जिसमें अपनी सैन्य कुशलता के बल पर बाबर ने विजय प्राप्त की। बाबर की सैन्य संख्या लोदी सेन से कम थी, फिर भी उसकी कुशल सैन्य नीति के चलते विजयश्री ने उसका वर्ण किया। इब्राहिम लोदी स्वयं एक अनुभव शून्य व्यक्ति था। बाबर लिखता है कि वह अनुभवहीन व्यक्ति था जो अपनी गतिविधियों में बड़ा असावधानी रखता था। वह बिना किसी व्यवस्था के आगे बढ़ता, रुकता तथा बिना किसी दूरदर्शिता के संघर्ष में लीन हो जाता। ओके दोस्तों, बाबर ने यहाँ तक कि लिखा था कि कि बहुत मुश्किल से ये युद्ध हो लड़ा था। ओके दोस्तों, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। बारह मासा की रचना किसने की थी? बारह मासा बारह मासा की रचना किसने की थी? तो मलिक मोहम्मद जायसी ने किया था। सी राइट आंसर। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है बारह मासा की रचना मलिक मोहम्मद जायसी ने की। जायसी की पद्मावत, अखरावट और आखिरी कलाम से पद्मावत का हिंदी साहित्य में महत्वपूर्ण स्थान है। अगला प्रश्न देखिए, ताजू के बाबरी किस भाषा में लिखा गई है? अगला प्रश्न है, ताजू के बाबरी किस भाषा में लिखी गई थी? तो ये तुर्की भाषा में लिखी गई थी। ओके दोस्तों, तुर्की भाषा में देख लीजिए। मुगल साम्राज्य की आधारशिला रखने वाले जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर ने अपने जीवन संबंधी घटनाओं को एक ग्रंथ में स्वयं को निचोड़ डाला। तुझे के बाबरी यानी बाबरनामा कहते हैं, तुर्की भाषा में लिखा उसने। अगला देखिए, हुमायूं ने चुनार दुर्ग पर प्रथम बार आक्रमण कब किया? कब किया? तो ये 1532 ईस्वी में किया था। ओके दोस्तों, देखिए इसमें एक प्रश्न बनेंगे। हुमायूं ने चुनार दुर्ग पर प्रथम बार आक्रमण 1532 ईस्वी में किया। इस किले को उसने चार महीनों तक घेरे रखा, जिसके बाद शेर खान ने हुमायूं की अधीनता स्वीकार कर ली। इसके अतिरिक्त 1531 ईस्वी में उसने कलिंजर पर आक्रमण किया और 1532 ईस्वी में रायसेन को महत्वपूर्ण किले को जीत लिया। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से किसने अपनी बादशाह पति के लिए मकबरे का निर्माण करवाया? तो ये हाजी बेगम ने। ओके, बी राइट आंसर हो जाएगा। ओके दोस्तों, अगला प्रश्न देखिए, खास नहीं, अगला देखिए ये है इंपॉर्टेंट, हुमायूं नामा की रचना किसने की थी? तो ये गुलबदन बेगम ने की थी। ओके दोस्तों, यहाँ से प्रश्न बनते हैं, देखिए देख लेते हैं। बाबर की शहजादी गुलबदन बेगम ने हुमायूं नामा की रचना की, पूछा जाता है, जो फारसी भाषा में है। बादशाह अकबर ने अकबरनामा के पर्यटन के लिए सामग्री एकत्रित करने के उद्देश्य से आदेश दिया कि बाबर तथा हुमायूं के राज्यकाल के विषय में जिसे कुछ भी स्मरण हो वह उसे लेखबद्ध करके उसकी सेवा में प्रस्तुत करे। अतः अनेक लोगों ने इतिहास लिखना प्रारंभ किया। गुलबदन के हुमायूं नामा की रचना की रचना भी इसी आदेश अनुसार हुई। ओके दोस्तों, चलिए अगला प्रश्न है, हुमायूं नामा द्वारा लड़े गए चार प्रमुख योद्धों योद्धों का तिथि अनुसार सही क्रम अंकित करना है, बताइए। तो देखिए इसमें से देवरा का युद्ध हुआ पहले, चौ, फिर चौसा, कनौज और सरहिंद। ओके देखिए एनालिसिस भी दिया है इसमें, चूंकि हुमायूं द्वारा लड़े गए प्रमुख युद्ध, देखिए देवरा का युद्ध, चौसा, कनौज एवं सरहिंद। पंद्रह सौ इकतीस में उसने गोमती के तट पर स्थित देवरा का युद्ध लड़ा, अफगान अफगान विद्रोहियों के साथ तो क्या हुआ, परास्त किया। फिर उसके बाद पंद्रह सौ उनचालीस में चौसा का युद्ध, ओके, शेरशाह से वो खुद पराजित हो जाता है। फिर उसके बाद उसके बाद कौन सा कनौज का युद्ध होता है, फिर सरहिंद का। ओके दोस्तों, तो चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। पंद्रह सौ चालीस कनौज और सरहिंद पंद्रह सौ पचपन, याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए, अगला है कि निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने पहले हजरत आला की उपाधि अपनाई और बाद में सुल्तान की? तो ये हो जाएगा शेरशाह सूरी। ओके, शेरशाह सूरी ने। अगला प्रश्न देखिए, यहाँ से एक प्रश्न बन जाएगा। देखिए पंद्रह सौ उनतीस में बंगाल के शासक नुसरत शाह को पराजित करके शेर खां यानी शेरशाह सूरी ने हजरत आला की उपाधि की। इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है, इसे नोट कर लेंगे आप। अगला प्रश्न देखिए, हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप की सेना के सेनापति कौन थे? तो ये हकीम खान थे। ओके, और नीचे इंपॉर्टेंट है फैक्ट, इसे जरूर देखिए। देखिए हल्दी घाटी का युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में महाराणा प्रताप और मुगल सेनापति मानसिंह एवं आसफ खां के मध्य लड़ा गया। राजपूत योद्धाओं के अलावा राणा की सेना के अग्रभाग के नेतृत्व अफगानों की एक टुकड़ी के साथ हकीम खां कर रहे थे, हकीम का सुर कर रहे थे। और राणा की सेना में भीलों की भी एक छोटी सी टुकड़ी शामिल थी। यह राणा मुगलों के साथ आमने सामने की आखिरी मुठभेड़ थी। आगे उसने छापेमार युद्ध का भी सहारा लिया। चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों कि निम्नलिखित में से किस मुस्लिम शासक ने तीर्थ यात्रा कर समाप्त कर दिया? तो ये अकबर ने किया था। ओके दोस्तों, डी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए, अकबर ने बंगाल तथा बिहार को मुगल साम्राज्य में मिलाया, कब मिलाया? तो ये पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में। ओके दोस्तों, पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में। देखिए यहाँ पर चार प्रश्न बनेंगे, इंपॉर्टेंट है। पंद्रह सौ बहत्तर ईस्वी में सुलेमान कररानी की मृत्यु के बाद उसका पुत्र दाऊद खां गद्दी पर बैठा। दाऊद खां ने अपने को स्वतंत्र घोषित कर पटना के मुगल किले पर आक्रमण किया। कहाँ आक्रमण किया? पटना के मुगल किले पर। अकबर ने मुनीम खां को दाऊद पर आक्रमण करने तथा बिहार को जीतने को आदेश दिया। मुनीम खां ने दाऊद को एक युद्ध में पराजित किया तथा पंद्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में बिहार पर मुगलों का आधिपत्य हो गया। पराजित होने के बाद दाऊद बंगाल भाग गया, किंतु 12 मार्च पंद्रह सौ छिहत्तर को टोडरमल, मुजफ्फर खां एवं हुसैन कुली खां ने मिलकर दाऊद को पूर्णतः पराजित किया। इस प्रकार पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में बंगाल तथा बिहार को पूर्ण रूप से मुगल साम्राज्य मिला लिया गया। ओके दोस्तों, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है आपका कि भारत में किसके शासनकाल में इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी का गठन हुआ? तो ये अकबर के शासनकाल में। इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ओके, देखिए यहाँ पर है, चूँकि दिसंबर पंद्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में लंदन में कुछ व्यापारियों ने लॉर्ड मेयर की अध्यक्षता में एक सभा का आयोजन किया। इसमें पूर्वी दीपसा के साथ व्यापार की योजनाएं तैयार की गई। इन व्यापारियों ने पूर्व के देशों के साथ व्यापार करने के आशय से पंद्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में एक कंपनी का गठन किया। इसका नाम governor and company of merchants of London trading into the East Indies रखा गया। ओके दोस्तों, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है कि एतमाद दौला का मकबरा आगरा में किसने बनवाया था? तो ये नूर जहां ने बनाया था। सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, अगला है दोस्तों क्या है कि थोड़ा छोटा कर लेते हैं। देखिए प्राचीनकारी जिसे पीटर ड्यूरी निम्न में से किससे संबंधित था? तो ये था दीवारों में अर्ध कीमती पत्थरें जोड़कर फूलों की निकासी की जाती थी दोस्तों। ओके, इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा जाता है। अगला प्रश्न देखिए, मध्यकाल में बटाई शब्द का अर्थ क्या है? तो मध्यकाल में बटाई शब्द का मतलब होता है लगान निर्धारण करने का तरीका। बी राइट आंसर। अगला प्रश्न देखिए, अगला है क्या है दोस्तों, दस्तान अमीर हमजा का चित्रकन किसके द्वारा किया गया? किसके द्वारा किया गया? तो देखिए इसमें स्टार मार्क दिया है, चूंकि क्यों दिया है तो हम नीचे देख लेते हैं। देखिए इंपॉर्टेंट है, चूंकि अकबर ने अनेक ग्रंथों को चित्रित करवाया था। इसमें सर्वप्रथम दस्तान अमीर हमजा है। यह हुमायूं के काल में चित्रित होना आरंभ हुआ और अकबर के शासनकाल में पूर्ण हुआ। बदायूनी और शाह नवाज खां के अनुसार इसे तैयार करने में लगभग पंद्रह वर्ष लगे थे और पहले सैयद अली तथा बाद में अब्दुल समद की देखरेख में प्रायः पचास चित्रकारों ने इसे तैयार करने में हिस्सा लिया। इसमें करीब चौदह सौ चित्र हैं। सभी चित्र सत्ताईस इंटू ट्वेंटी के साइज में हैं। ओके दोस्तों, तो ये इम्पोर्टेंट है। चलिए अगला देखते हैं। अगला है यूरोपीय चित्रकारी का प्रवेश किसके दरबार में हुआ? तो ये अकबर के दरबार में हुआ। बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं कि दसवंत और बसावन प्रसिद्ध चित्रकार मुगल सम्राट के राज दरबारी थे, किसके? तो ये अकबर के। ओके, ये राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, देखिए यहाँ पर कुछ चित्रकार का नाम दिया है तो हम बता देते हैं। देखिए पंद्रह सौ चौरासी ईस्वी में इसने आत्महत्या कर ली। किसने? देखिए दसावंत और बसावन अकबर के समकालीन थे। दसावंत जो एक कहार का बेटा था के काम से अकबर इतना प्रभावित हुआ उसके काम से कि उसने इसे अपने समय के अग्रणी चित्रकार बनने में सहयोग दिया, किंतु बाद में यह महान चित्रकार मानसिक रूप से विक्षिप्त हो गया और पंद्रह सौ चौरासी में इसने आत्महत्या कर ली। अकबर कालीन चित्रकार के नाम अबुल फजल ने अपनी पुस्तक आईने अकबरी में, देखिए क्वेश्चन पूछता है आईने अकबरी किसने लिखा, तब बोलेंगे अबुल फजल। ओके, देखिए इसमें दसावंत, बसावन, केशव और लाल, मुकुंद, मस्किन, फारूक, कलम, माधव, जगन्नाथ आदि ये सब इनके भी प्रमुख योगदान है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है मुगल चित्रकला किसके नेतृत्व में अपने शीर्षों पर था? ये बहुत बार प्रश्न पूछा जाता है, बहुत बार। तो जहांगीर के, ओके क्या बोलेंगे, जहांगीर के शासनकाल में मुगल चित्रकला अपने शीर्ष बिंदु पर था। अगला प्रश्न देखिए, अगला है कि जाब्ती प्रणाली किसकी उपज थी? जाब्ती प्रणाली किसकी उपज थी? तो ये अकबर की थी। ओके, डी राइट आंसर। भू राजस्व कर वसूलने का ये कर था। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला है दोस्तों, यह कथन किसका है कि अकबर के शासनकाल में इलाहाबाद चालीसा स्तंभ युक्त मंजिल के निर्माण में पाँच हजार से बीस हजार लोगों ने चालीस साल तक काम किया? किसने कहा था? तो इसमें चार ऑप्शन दिया है, मनुची, विलियम फिंच और टर्विनियर और अब्दुल हामिद लाहौरी। बताइए क्या राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा William Finch. Okay, William Finch, देखिए सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है दोस्तों क्या है, इसमें दिया है कि कश्मीर का अकबर के नाम से प्रसिद्ध है कौन? तो ये Sultan Zainuddin Zainul Abidin. Okay, D right answer. अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है क्या है दोस्तों, दो आसपा एवं सी आसपा प्रथा किसने शुरू की? तो ये जहांगीर ने शुरू किया था। बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं कि ईरान के शाह और मुगल शासकों के बीच झगड़े की जड़ क्या थी? झगड़े की जड़ क्या थी? काबुल, कंधार। नीचे ऑप्शन देखते हैं। उसके बाद है कुंदूज और गजनी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऊपर वाला, ऊपर वाला आपका क्या था दोस्त, देख लेते हैं, तो कंधार। ओके, तो कंधार राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि दिल्ली के लाल किले का निर्माण करवाया था, किसने करवाया था? तो ये शाहजहां ने करवाया था। डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए लाहौरी दरवाजा, दक्षिण द्वार, दिल्ली दरवाजा है, ये सब शाहजहां का कारनामा है। ओके, चलिए अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से किस इतिहासकार ने शाहजहां शासनकाल को मुगल काल का स्वर्णयुग कहा जाता है? तो ये किसने कहा था, कौन से इतिहासकार ने? तो A L Srivastava, C right answer हो जाएगा। ओके, एल श्रीवास्तव एक इतिहासकार थे। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, वी ए स्मिथ शाहजहां के काल को स्वर्ण काल कहा है? ओके, वी ए स्मिथ और जे एन सरकार, इस सभी लोग क्या बोले हैं कि शाहजहां का जो काल था स्वर्ण युग कहा जाता है। अगला देखिए, औरंगजेब द्वारा चलाए जिहाद का मतलब क्या है? जिहाद का मतलब क्या है? यानी दारुल इस्लाम। ओके, जिहाद का मतलब होता है दारुल इस्लाम। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है, पटना में किस सिख गुरु का जन्म हुआ था? पटना में गुरु गोविंद सिंह का जन्म हुआ था। Okay, D right answer. प्रश्न इन्होंने खालसा पंथ की भी स्थापना किया था सोलह सौ छियासी। ओके दोस्तों, याद रखिएगा, इनका जन्म सोलह सौ छियासठ ईस्वी में हुआ था। अगला प्रश्न, मुगल प्रशासन में मुहतसिब का क्या मतलब है? मुहतसिब का मतलब क्या होता है? ना, लोक आचरण अधिकारी, सी राइट आंसर। अगला प्रश्न देखिए, अगला है कि मुगल प्रशासन में मुहतसिब का क्या, तो वही लोक आचरण अधिकारियों के। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है कि मुगल प्रशासन में मदद ए मास इंगित करता है, किसको इंगित करता है? तो ये विद्वानों को दी जाने वाली राजस्व मुक्ति का अनुदान, बी राइट आंसर हो जाएगा। ओके दोस्तों, चलिए अगला, इसमें देखिए एक प्रश्न वही है, मदद ए मसान कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद है मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल सम्राट कौन था? सम्राट कौन था दोस्त? तो ये मोहम्मद मोहम्मद शाह था, बी राइट आंसर। मुगल सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल सम्राट मोहम्मद शाह था। देखते हैं इसमें क्या दिया है। शाहजहां द्वारा बनाए गए प्रसिद्ध मयूर सिंहासन पर बैठने वाला अंतिम मुगल शासक मोहम्मद शाह था, क्योंकि इसके काल में नादिर शाह ने सत्रह सौ उनचालीस में भारत पर आक्रमण किया और करनाल युद्ध में मुगल सेना को पराजित किया था। समकालीन लेखक आनंद राम मुखलिस के अनुसार ना, नादिर शाह अपने साथ साठ हजार रुपये, कई हजार अशरफिया, एक करोड़ रुपये क्या किया, कोहिनूर तथा तख्ते ताउस ले गया, ईरान ले गया। ओके, अगला प्रश्न देखते हैं कि निम्नलिखित में से किस मुगल बादशाह को वजीर गाजी गजा गाजीउद्दीन ने दिल्ली में दाखिल नहीं होने दिया था? गाजीउद्दीन ने दिल्ली में दाखिल नहीं होने दिया था, तो किसको? तो शाह आलम द्वितीय ने। ओके, शाह आलम द्वितीय को। देखिए क्यों नहीं दिया था, चूंकि दिया है शाह आलम द्वितीय का कार्यकाल सत्रह सौ उनसठ से अठारह सौ छह ईस्वी तक था। उसका वास्तविक नाम अली गौहर था। अपने पिता आलमगीर द्वितीय की मृत्यु के समय वह बिहार में था। यद्यपि उसे मुगल बादशाह घोषित कर दिया गया, किंतु मुगल दरबार की गुटबाजी के चलते वह बिहार में रहा। दिल्ली का सिंहासन सत्रह सौ साठ ईस्वी से सत्रह सौ इकहत्तर ईस्वी तक खाली पड़ा। सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में मराठों ने सहायता से वह दिल्ली पहुंच सका। शाह आलम द्वितीय के समय में ही दिल्ली अंग्रेजों का अधिकार था। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला है दोस्तों, हमारा यही मध्यकालीन का जो इम्पोर्टेंट प्रश्न था वो समाप्त होता है। फिर हम मिलते हैं तीन सौ प्रश्नों के साथ मिलेंगे, तीन सौ, चार सौ, चार चार सौ प्रश्नों के साथ हम मिलते हैं अगले वीडियो में। आधुनिक भारत का जो इम्पोर्टेंट है, प्रत्येक चैप्टर से चार या पांच इंपॉर्टेंट प्रश्न रहेंगे आधुनिक भारत का, तो वो वीडियो आप जरूर देखेंगे कल। ठीक है दोस्तों, बाय बाय। सभी लोग अपना टेक केयर, ख्याल रखें।